हिमाचल के पूलिस थाना ज्वाली के अंतरगत चलवाड़ा पंचायत में एक विवाहिता की संदिग्द परस्कीतियों में मोथ हो गई है इस मामले ने आज तूल पकड़ लिया है आज इस मामले में माय के पक्स के सैकड़ो लोगों ने जसूर जुआली मार्ट पर समलाना में विवाहिता का शवसड़क पर रख कर करीब एक गंटा तक चक्का जाम किया माई के पक्ष से आई लोगों की मांग थी कि उनकी लड़की की ससुराल पक्ष के लोगों ने सोची समझी शाजिस के तहत हत्या की है जबकि पूलिस दहेज प्रतारना वो आत्म हत्या के लिए उपसाने का केस दर्च करके लड़की के साथ अन्याय कर रही है जिसे सैं नहीं किया जाएगा उन्हेंने कहा कि जब तक आरोप्यों पर मर्डर का केस दर्ज नहीं होता वह लड़की कांतिन संसकार नहीं करेंगे इस दोरान चक्का जाम की सूचना मिलते ही डियासपी ज्वाली ओंकार सिंग्छा कुर्भारी पुलिस बल के साथ समलाना पहुँचे तथा परदर्शन कारियों को इस मामले में उन्हें हर तरह से न्याय देने का आश्वासन देकर उन्हें समझा भुजा कर जाम खुलवाया इसके उपरात उन्हों ने माईके पक्ष के लोगों के ब्यान भी कमल बत किये माईके पक्ष से जस्विंदर कोर के छोटे भाई दलवीर सिंग ने ससुराल पक्ष पर आरोप लगाते हुए कहा कि जस्विंदर कोर ने आत्म हत्या नहीं की है बलकि उसकी सू नियोजित ढंग से ससुराल वालों ने हत्या की है उन्होंने कहा कि शुरू से ही ससुराल वाले से तंग करते थे और उसके साथ मारफिट करते थे ससुराल पक्ष हमेशा दहेज की मांग करते थे डियासपी जुआली उंकार सिंग ने कहा कि माईके वालों के ब्यानों के मुताबिक केस दर्ज किया गया है उसके बाद मुरीतक के पती प्रदीप सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया है पुलिस मामने से जुड़े हर पहलों की गंभीता से जाज कर रही है प्रदी लड़की है कि असी जवादी प्रवार ने को लड़की मारती है यहर देखे प्रशासन तो मांग है कि 302 तफाल आके उली मानूं मुड़े दी मुड़े नूं ते पर यानुरेस्ट किता जाबे असी कहता नक्सान करने लिए आए असी इंसाब नहीं लिए आया हो कि बच्चे गरीव ने अनाथ ने बच्चे ने माद लिए ने लिए मैं पेंड़ा मुड़ा सब पांच है लोग तुन्हां नमें दाव न करना कि सरकार न खोल गे सून लवे कि एक काम चड़ा जब कोई क अस बच्ची नो उस परवार ने जहर दे के हथया कार दे अटेंब टूमडर दे चाथ इस लगने जाही ने जाही ने लिए जिन लगार जाए असी हमाचल नकार गे यह हाथ जोड के बेंती लग जाया है इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और फाने जाही ने जाही ने जाही ने जाही ने जाही हमारी चैनल को लाइग, शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद हुआ!